हेलो स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर टू को करेंगे। क्वेश्चन नंबर टू क्या है? पुष्यमित्र शुंग की उपलब्धियों का वर्णन करें। बहुत ही सिंपल इसका उदाहरण देते हुए क्वेश्चन को सॉल्व करना है और समझते जाना है कि पुष्यमित्र शुंग ने प्राचीन भारतीय शासकों में एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। प्राचीन भारतीय शासकों का अगर बात करें तो पुष्यमित्र का जो एक पुष्यमित्र शुंग का एक महत्वपूर्ण स्थान रहता है। इन्होंने उत्तर मौर्यकालीन के शासक के गिरती राज सत्ता को पुनः स्थापित करने का प्रयास किया। यानी कि उत्तर मौर्यकालीन जब उसकी शासन थी तो उसकी शासन जब गिरती जा रही थी, उसकी सत्ता पूरी तरह से छिन्न-भिन्न होती जा रही थी, तो उसको पुनः स्थापित करने का प्रयास किया। किसने? पुष्यमित्र शुंग ने। ठीक है, यहाँ पर क्लियर है आपको। अपने बल तथा सेना की शक्ति के कारण इन्होंने बलपूर्वक सत्ता को स्थापित करने का प्रयास भी किया। यानी अपनी ताकत से, अपने बल से, अपने सेना के साथ से क्या किया, इस मौर्यकालीन उत्तर मौर्यकालीन की जो शासक थे उसको फिर से स्थापित करने का प्रयास किया तथा यवन आक्रमणकारियों को आगे आने से रोका भी। और इसी प्रकार से इन्होंने अगला प्रयास निम्न तरीकों से करते गए। पुष्यमित्र शुंग अंतिम मौर्य शासक बृहद्रथ का सेनापति था। <clears throat> अब अगर पूछा जाए कि ये पुष्यमित्र शुंग थे कौन, तो अंतिम मौर्य शासक बृहदत्त जो है ना, बृहद बृहदत्त उसका सेनापति था और इसे प्रो बीपी के द्वारा शासक बनने के पूर्व यवनों से संघर्ष भी करना पड़ा था, यानी यवनों से लड़ाई भी, युद्ध भी करना पड़ा था। चलिए इसकी योग्यताएं देखते हैं क्या क्या थी। तो पुष्यमित्र शुंग की योग्यताएं, तो क्या क्या योग्यताएं थी वो देख लेते हैं। एक सौ सतासी से अट्ठासी ईस्वी पूर्व में दमित्र प्रथम ने पाटलिपुत्र पर आक्रमण किया था। वह आक्रमण अल्पकालिक था, यानी छोटे दिन के लिए था। दूसरे में दमित्र को शीघ्र ही एक सौ सतासी ईस्वी पूर्व में पाटलिपुत्र से लौटना पड़ा। उसके बाद क्या हुआ कि उसके जाने के बाद पुष्यमित्र ने एक सौ सतासी ईस्वी पूर्व में मौर्य सत्ता समाप्त कर शुंग वंश की सत्ता स्थापित की। मौर्य वंश की जो सत्ता था उसको खत्म करने के बाद ये अपना शुंग वंश की सत्ता स्थापित की। ठीक है, अब चलिए इसकी, अब ये जब शुंग वंश की सत्ता स्थापित करने के बाद इसकी जो राजनीति एकीकरण की प्रक्रिया थी वो किस प्रकार से थी, इसके बारे में देख लेते हैं। तो राजनीति एकीकरण की प्रक्रिया मौर्य सत्ता को हथियाने के बाद, मौर्य सत्ता को हथियाने के बाद एक सौ सतासी ईस्वी पूर्व में पुष्यमित्र शुंग के द्वारा शुंग सत्ता स्थापित किया गया एक सौ सतासी ईस्वी में। और जब पाटलिपुत्र की सत्ता का हस्तांतरण किया गया, केंद्रीय शक्ति भी कमजोर पड़ने लगी और इस कारण साम्राज्य के विभिन्न भाग स्वतंत्र हो रहे थे।
आगे चलिए, इस क्वेश्चन को धीरे-धीरे इसी तरह से आगे बढ़ाएंगे। आपको कहीं अगर किसी भी तरह से दिक्कत है तो कमेंट करके आप हमें जरूर बताएं, ताकि उस चीज को पूरा करने के लिए हम अच्छी प्रयास कर पाए। चलिए इसे आगे बढ़ाते हुए आगे देखेंगे कि विदर्भ से संघर्ष, यानी विदर्भ से संघर्ष कैसे हुआ। विदर्भ के साथ संघर्ष पुष्यमित्र के राज्यकाल की एक महत्वपूर्ण घटना है। विदर्भ राज्य का उत्थान मौर्य साम्राज्य के अवशेषों पर हुआ था। मौर्य के मौर्य साम्राज्य जब था उस समय विदर्भ राज्य का उस उत्थान हुआ था और अंतिम मौर्य शासक बृहद्रथ के समय में मगध दरबार में दो गुट शक्तिशाली थे, मंत्री या अमात्य वर्ग और सेनापति वर्ग। यज्ञसेन मंत्री गुट के समर्थन से विदर्भ का शासन बन बैठा। उसने माधव सेन को रिहा करने की मांग की, परंतु इसके बदले में यज्ञसेन ने शुंगों की कैद में पड़े अपने साले को छोड़ने की मांग कर रखी थी। ठीक है, अब इस युद्ध में यज्ञसेन की पराजय हुई, मध्य माधव सेन को रिहा कर दिया गया। विदर्भ का राज्य माधव सेन और यज्ञसेन में विभक्त हो गया और इससे पुष्यमित्र की प्रतिष्ठा में वृद्धि हुई। इस प्रकार से इसकी जो ताकत थी और अच्छी तरह से मनोबल जिसको बोलते हैं वो बढ़ चुका था। आगे आप देखेंगे इतना करने के बाद यवनों का भी आक्रमण हुआ। तो यवनों के आक्रमण के बाद क्या होता है कि पुष्यमित्र के समय दूसरी महत्वपूर्ण घटना यह था कि भारत पर यवनों का आक्रमण और इसका युद्ध पुष्यमित्र शुंग के समय साथ होना और इस युद्ध में यवनों ने भारत की उत्तर पश्चिम सीमा से बढ़ते हुए साकेत और सिंधु तक आक्रमण किया। यवनों का जब भारत पर आक्रमण हुआ उस समय पुष्यमित्र भी इन लोगों से ही युद्ध किया। ठीक है, और उन लोगों ने साकेत के साथ साथ सिंधु तक भी आक्रमण किया था। और यवनों ने इस प्रकार साकेत, पांचाल और मथुरा पर विजय हासिल कर लिया था। और यह पुष्यमित्र की यवनों से दूसरी लड़ाई थी। पुष्यमित्र की जो लड़ाई थी यवनों से दूसरी लड़ाई थी। उसके बाद यह पुष्यमित्र की यवनों से दूसरी लड़ाई तो बन गई और दमित्र प्रथम ने ही पुष्यमित्र के समय में दोनों बार भारत पर आक्रमण किया था। कौन किया था? दमित्र पुत्र। इस विजय के उपलब्ध में शुंग शासक ने अश्वमेध यज्ञ किया। जो भी हो, शुंगों ने यवनों को मगध तक बढ़ने से सफलता पूर्वक रोक भी दिया था। चलिए इसके आगे का कार्य देखते हैं कि क्या हुआ था।
अब यहाँ पर देखते इस प्रकार से जब लड़ाइयाँ लड़ी गई, अनेकों प्रकार से संघर्ष की गई, तो साम्राज्य का विस्तार तो होना ही होना था। तो साम्राज्य का विस्तार कहाँ से कहाँ तक और किस प्रकार हुआ, इसे भी देख लेते हैं, इसी क्वेश्चन के अंतर्गत आता है। तो पहला, पुष्यमित्र ने बरार, बरार एवं यवनों पर विजय प्राप्त करने के बाद भारत के पश्चिमी भाग पर भी विजय प्राप्त की। उसके बाद इसके अलावा पुष्यमित्र ने पंजाब में जलांधर और अस्थालकोट पर भी विजय प्राप्त की और ये दोनों नगर उसके साम्राज्य के अंतर्गत थे। साथ ही पुष्यमित्र का अधिकार आवंती यानी उज्जैनी जिसको बोलते पर भी था। पुष्यमित्र के 36 वर्षों के शासक शासन काल में बिखरते मौर्य साम्राज्य को संगठित कर उसे शुंग साम्राज्य का रूप दे दिया। यानी कि मौर्य साम्राज्य जो खत्म हो रहा था उसे खत्म करके ये स्थापित उसी को फिर से कर रहा था पुनः, लेकिन उसका नया नाम क्या, क्या दे दिया गया? शुंग साम्राज्य। तो शुंग साम्राज्य का स्थापना किसके बाद हुआ? तो मौर्य साम्राज्य के बाद। इसका, अ, ये संस्थापक कौन था? तो पुष्यमित्र शुंग था। इस प्रकार से हम याद रख सकते हैं। क्लियर है यहाँ पर? चलिए हम लोग आगे बढ़ेंगे। पुष्यमित्र का महत्वपूर्ण उद्देश्य था कि विदेशी आक्रमणों पर अंकुश लगाना ताकि विदेशी आक्रमण ना हो। पुष्यमित्र का महत्वपूर्ण उद्देश्य था कि विदेश से जो लोग आते थे ना और वही आक्रमण कर देते थे भारत पर और अपना सत्ता स्थापित करना चाहते थे, तो उसी चीज पे अंकुश लगाना था, पाबंदी लगाना था कि विदेशी आक्रमण ना हो सके। इस कारण पुष्यमित्र ने साम्राज्य की सीमा दक्षिण में नर्मदा नदी से लेकर पंजाब के महत्वपूर्ण भागों पर अपना अधिकार कायम कर दिया, ताकि जहां से ज्यादा विदेशी आक्रमण लोग आया करते थे। इस प्रकार पुष्यमित्र ने मगध के निकटवर्ती क्षेत्रों बिहार, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश तक तथा मगध, कोसल, साकल तक अपने साम्राज्य को विस्तृत किया और अपनी सत्ता को आधिपत्य में लाते गया। इस प्रकार से फिर क्या हुआ, प्रशासनिक व्यवस्था शुरू हुआ। प्रशासनिक व्यवस्था क्या है कि अगर हम पुष्यमित्र की विवेचना करें तो हम कह सकते हैं कि केवल वह एक विजेता ही नहीं था, बल्कि साम्राज्य की स्थापना के साथ-साथ उसने प्रशासनिक व्यवस्था का भी संगठन बनाया और उसके ऊपर ध्यान दिया। और पुष्यमित्र शुंग ने अपने इस साम्राज्य को अपने आठ पुत्रों में बांट दिया था, जो राज्य के विभिन्न भागों में सम्राट के प्रतिनिधि के रूप में शासन करते थे। और इस राज्य की दो राजधानियां थी, पर राजा पाटलिपुत्र से ही पूरे साम्राज्य पर नियंत्रण रखता था और पुष्यमित्र ने राजकुल के सदस्यों को ही प्रांतीय शासक के पद पर पद देते थे और दिए भी थे। ठीक है, यानी राज के जो सदस्य होते थे, राजकुल के जो सदस्य होते थे, उसी को शासक बनाया जाता था, दूसरे को नहीं बनाया जाता था। विदिशा में अग्निमित्र की गवर्नर बनाया गया।
अयोध्या का प्रशासक धनदेव भी पुष्यमित्र के वंश का होने का दावा करता था। उस समय राजकुमारों को गवर्नरों के अतिरिक्त सेनापति का पद भी दिया जाता था। ठीक है, गवर्नरों के साथ साथ सेनापति का भी पद दिया जाता था और इस तरह उसकी उपाधि सेनानी या सेनापति की तरह ही बनी रही हमेशा के लिए। और उसके बाद धार्मिक नीति की ओर चलेंगे। धार्मिक नीति की दृष्टिकोण से पुष्यमित्र का शासनकाल बहुत महत्वपूर्ण था। पुष्यमित्र शुंग के समय ब्राह्मण धर्म का पुनरुत्थान हुआ और यानी ब्राह्मण धर्म का फिर से पुनर्स्थापना हुआ। बौद्ध धर्म की अपेक्षा वैदिक धर्म का महत्व ज्यादा बढ़ गया था। बौद्ध धर्म की अपेक्षा वैदिक धर्म को ज्यादा माना जाने लगा। उसके बाद पुष्यमित्र ने वैदिक धर्म को धर्म की श्रेष्ठता स्थापित करने का भी प्रयास किया था। पूजा पाठ, यज्ञ एवं बलि की प्रथा जो अशोक ने बंद करवा दिया था, उसे पुष्यमित्र ने पूर्व पुनर्जीवित कर दिया। यानी जिस प्रकार से ये पूजा पाठ, यज्ञ, बलि की बलि, ये सब जो अशोक जो थे अपने सम्राट में, अपने साम्राज्य के समय ये चीज़ बंद करवा दिया था कि ये सब नहीं होना चाहिए, ये सब अंधविश्वास है। लेकिन पुष्यमित्र ने इस चीज़ को फिर से पुनर्जीवित कर दिया। और इस प्रकार से कहा जा सकता है कि जहां पुष्यमित्र वैदिक धर्म के उद्धारक हो तो वहीं बौद्ध धर्म के कुख्यात और इस तरह पुष्यमित्र ने अपने कार्यों के लिए विख्यात हुए। आशा करते हैं आप लोग को बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। चलिए फिर लाएंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के लिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।